दुनिया इन दिनों Coronavirus जैसी महामारी से जूझ रही है। इस महामारी से निपटने के लिए और इसका वैक्सीन बनाने की भरपूर कोशिशें की जा रही है और कई बड़े बड़े देशों के वैज्ञानिक इस महामारी की दवा खोजने में लगे हुए हैं। इसी बीच एक ऐसी दवा का नाम सामने आया है जो कोरोना से लड़ने में कारगर साबित हो रही है। इस दवा का नाम है Remedisivir. ये दवा कोरोना के मरीजों पर अपना अच्छा इम्पैक्ट डाल रही है। अब ये जान लीजिए कि क्या है Remedisivir. Remedisivir दवा को इबोला के ड्रग के रूप में विकसित किया गया था, लेकिन समझा जाता है कि इससे और भी कई तरह के वायरस मर सकते हैं। कोई भी वायरस जब इंसानी शरीर में जाता है तो वो अपने आप को मजबूत करने के लिए खुद को रेप्लिकेट यानी अपनी दूसरी प्रतियां तैयार करता है और ये इंसान के शरीर की कोशिकाओं में होता है। लेकिन इस प्रक्रिया में वायरस को एक एंजाइम की ज़रूरत होती है। ये दवा इसी एंजाइम पर हमला करके वायरस के रास्ते में एक तरह का रोड़ा बन जाती है। इस दवा के बारे में ये भी कहा जाता है कि ये इबोला के ट्रायल के दौरान फेल हो गई थी। वहीं चीन में इस दवा का उपयोग कर कोरोना मरीजों को ठीक करने की कोशिश की गई थी और वहां पर इसका सीमित मात्रा में असर देखा गया था। अमेरिका के वॉशिंगटन राज्य में कोरोना से जंग जीतने वाली एक महिला ने अपना निजी अनुभव साझा करते हुए बताया कि Remedisivir की मदद से उनके पति कोरोना से ठीक हो गए थे। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया था कि Remedisivir एक ऐसी दवा है जिससे कोरोना के खात्मे की संभावना देखी जा रही है। इससे पहले अमेरिका के शिकागो शहर में Coronavirus से गंभीर रूप से बीमार 125 लोगों को ये दवा दी गई, जिसमें से 123 लोग ठीक हो गए थे। हालांकि Remedisivir पर हुए ताज़ा शोध के अनुसार ये बात कही जा रही है, लेकिन ये दवाई वाकई Coronavirus में मददगार साबित होगी या नहीं, ये अभी नहीं कहा जा सकता। कुछ मामले में इस दवा ने अपना असर दिखाया है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि कोरोना का ये दवा वैक्सीन बन सकती है। आईसीएमआर के मुताबिक दुनिया भर में कोविड 19 के इलाज को ढूंढने के लिए 300 से ज़्यादा स्टडी चल रही है। भारत में भी कई क्लिनिकल ट्रायल चल रहे हैं। Remedisivir भी उन स्टडी में से एक है जो हाल ही में पब्लिश हुई है। स्टडी में अब तक ये साबित नहीं हुआ है कि ये दवा 100% मददगार है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.